प्रतिलिपी FM पर आप सुन रहे हैं हम सफर जिसे लिखा है रखर शर्माने और जिसको आवाज दी है मैंने यानि प्रिया सिंग ने भांग एक 9 जन्वरी 2019 मुंबई स्थान दे 3D's venture दे 3D's के ओफिस के सेंट्रल मीटिंग हॉल में जबर्दस तैयारियां चल रही थी आज उनके नए CEO पहली बार Board of Directors और कुछ आन्य मुख्य अधिकारियों के साथ मीटिंग करने वाले थे वैसे तो नए CEO सभी के लिए कोई नए व्यक्तित्व नहीं थे क्यूंकि वो पिछले 5 सालों से उन सभी के साथ ही काम कर रहे थे बस फर्क इतना सा था कि आज उनका कद वहीं पहुँच गया था जिसकी सभी को आशा भी थी और तमन्ना भी Central Meeting Hall का दर्वाजा खुला और एक शक्स भीतर दाखिल हुए Everything is okay लतिका ये आवास थी Mr. Shenoy Khurana की जो The 3D Ventures के CMD Mr. Shantanu धनराज के Personal Secretary थे Mr. Shantanu की कंपनी के 3Ds थे Software Designing, Debt Financing और वे खुद यानि D for धनराज Yes sir, everything is going well लतिका राथोड ने कहा जो 3Ds की HR head थी That's good, सर बस कुछी देर में घर से निकलने वाले हैं Shantanu धनराज के 3 मंजिला आलिशान बंगले के एक कमरे के बाहर आज बहुत चहल कदनी हो रही थी सभी नौकर और परिवार के सद्य से भी बारी बारी से देखने आ रहे थे कि कब जाकर इस कमरे का दर्वाजा खुलेगा और सभी को इस हड़बढाहत से राहत मिलेगी पूछा सौरी माम लेकिन अभी तक नहीं आए एक नौकर ने कहा यह लड़का भी ना यहां इसके पाँ की लाइफ का सबसे महत्वपूर्न दिन था वो हमेशा अपनी घबराहट को दो ही तरीके से दूर करता था शावर और गिटार कहने को सिर्फ 26 साल ही हुए थे उसकी लाइफ में लेकिन इन 26 सालों में ही उसने लाइफ के कई सबक भी सीखे थे और दूसरों को सिखाए भी थे उसने शावर के प्रेशर को थोड़ा कम किया और पानी की बोचारों के बीच सिर उठा कर उन बूंदों को चहरे पर आने दिया थोड़े लंबे बाल, ट्रिम बियर्ड और चहरे की वो शांती उसे जितना नर्म दिखा रही थी उसके बाए हाथ पर बना RD का टाटू, दाएने हाथ में पहना हुआ प्रेसलिट, उसकी चंचलता पया कर रहे थे कुछ देर बाद वो बाथरूम से बाहर आया, खुद को कुछ देर आईने के सामने देखा और उसके बाद उसकी माँ द्वारा आज के दिन के लिए सिलेक्ट किया हुआ, थ्री पीस सूट पहना और बाहर जाने से पहले एक आखरी बार अपने गिटार को निहारा इट शो टाइम, वो बुद बुद आया, और जैसे ही उसने दर्वाजा खोला, उसकी माँ बाहर ही खड़ी थी उन्होंने कुछ बल अपने बेटे को उपर से नीचे देखा, और मुस्कुराते हुए उसके गालों पर हाथ फेरा माई बच्चा, कभी अपनी मां के कंधों पर सर रखकर सोने वाला मेरा रॉक स्टार आज इतना पड़ा हो गया कि अपने परिवार के बिजनिस की जिम्मेदारियां अपने कंधों पर लेने वाला है अभिलाशा धनराज बोली, उसने मुस्कुराते हुए अपनी मा के पैर चुए God bless you बच्चा, उन्होंने उसके सर पर हाथ रखते हुए कहा And all the best Mr. Ranveer धनराज, Thanks mom उसने कहा, Ranveer धनराज, शांतनों और अभिलाशा धनराज की तीन संतानों में सबसे बड़ा और उसका सबसे लाडला बेटा, सिर्फ उनका ही नहीं, घर में सभी का लाडला फिर चाहे वो उसकी दीदी हो, या उसके छोटे भाई बहन और उसका कारण भी सपष्ट था Ranveer के लिए उसकी फामली, उसकी लाइफ थी, उसका घुरूर था यही एक बात थी, जो उसने अपने पिता से आत्मसाद की थी पा, इस वेटिंग फियो बच्चा, अभिलाशा ने कहा या, रनवीर बोला, और उनके साथ अपने पिता के कमरे में चला गया रनवीर अपने पिता शांतनू के कमरे में आया उसके पिता उसी का इंतिजार कर रहे थे वेरी गूँशनू ने कहा, और उसका हाथ धामा उन्होंने पूछा, फिलिंग नवस पा, रनवीर ने कहा वेल, आय वज़ नवस टू शांतनू ने बोला, जब तुम्हारे दादा जी ने मुझे कारुबार के जिम्मेदारी सौपी थी तब उन्होंने मुझसे बस यही कहा था कि ये बिजनिस तुम्हारा पहला बच्चा है इसे हमेशा अपने बाकी बच्चों के तरह ही प्यार देना येस बा, मैं वादा करता हूँ रनवीर ने मुस्कुराते हुए कहा बेटा मैं जानता हूँ तुम्हारा इंट्रेस्ट कभी हमारे बिजनिस में नहीं रहा है पर मेरे हेल्थ इशूज के कारण पहले तुम्हें बिजनिस जॉइन करना पड़ा और अब ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी शांतनू की आवास थोड़ी भारी हो गई थी इसा बिलकुल नहीं है ये बिजनिस हमारे परिवार की प्रतिष्ठा है और इसकी जिम्मेदारी मेरे किसी भी सपनों से ज्यादा बड़ी है और ये शांतनू ये सुनकर मुस्कुरा दिये वे बोले अब मैं चलता हूँ पा रनवीर ने कहा रनवीर ने मुस्कुराते हुए कहा और कमरे से चला गया इतनी आसानी से तुम खुद की इच्छाओं को अपने अंदर ही समेट लेते हो रनवीर लेकिन मैं पिता हूँ तुमारा समझ चाता हूँ शांतनू उसके जाने के बाद धीरे से बोले रनवीर नाश्ता करके आफिस के लिए निकल ही रहा था कि अभिलाशा जी उसके पास आकर बैठ गई अपने पास से मिल गया वो फर्स डे वाला फंडा अभिलाशा जी हसते हुए बोली रनवीर भी बस मुस्कुरा दिया यू नो रनवीर मेरा तुम्हारे पाके बिजनस में कभी इंटरेस्ट नहीं रहा था लेकिन उन्होंने फिर भी मुझे कई बार मनाया कि कंपनी के किसी भी नए और इंपोर्टन्ट अनाउंस्मेंट के समय में मैं भी उनके साथ रहूं रनवीर गौर से उनकी बात सुन रहा था अब इलाशा जी ने आगे कहा जब मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि लाइफ में कई बार ऐसे मोड़ाएंगे जहां पर चाहते हुए भी हम हमारे पेरंस से कुछ शेर नहीं कर पाएंगे और उस समय हमें जरूरत होती है एक साथी की वो सच्चा साथी जो हमारा कंपैनियन बनकर हमेशा हमारे साथ चले हमारा सीक्रट शेरिंग वाला दोस्त बने और हमें पूरा करे जस्ट लाइक यू और पा रनवीर मुस्कुराते हुए बोला अभिलाशा ने उसके कंदे पर हाथ रखा लेकिन इस बात को भी ध्यान रखना जी मॉम रनवीर ने कहा ओके बहुत सारी सीरियस बाते हों गई अब तुम जाओ कई लोग तुम्हारा अलग-अलग जगा वेट कर रहे हैं अभिलाशा जी ने कहा अलग-अलग जगा? रनवीर ने दोहराया और फिर कुछ सेकेंड सोच कर बोला अधिती, बैठी है तुम्हारी गाड़ी में मुझसे नाराज होकर अभिलाशा जी ने कहा वाट? लेकिन उसका तो आज कॉलेज में एक्जाम है वही तो, अब तुम ही समझाओ अभिलाशा जी ने कहा रनवीर की तीनों गाड़ियां बाहर खड़ी हो गई थी इन में से कौन सी गाड़ी में वो जाएगा ये उसके ड्राइवर्स को भी नहीं मालूम होता था लिकिन एक इनसान था जिसके लिए ये पहचानना बाए हाथ का खेल था आदिती धनराज, रनवीर की छोटी बेहन रनवीर ने गाड़ी का दरवाजा खोला और पीछे की सीट पर आदिती को बैठा पाया अभिलाशा जी भी पीछे ही खड़ी थी गुद मॉनिंग आदिती रनवीर बोला अदिती बोली आप मुझे आज तो ओफिस लेकर जा ही सकते हो आज आप CEO बनने जा रहे हो ब्रो हाँ मैं ले जाता लेकिन आज तुम्हारा एक्जाम है अदिती टर्म्स है बिग ब्रो अदिती बोली एक एक्जाम छूट गया तो दोबारा हो जाएगा भया आज इतना बड़ा दिन है आपके लिए इस शुट बी अपार्टी टुड़े इन दो ओफिस आदिती अच्छा लिसन इस समय पाकी हेल्थ ठीक नहीं है तो पार्टी करना इस बाड आइडिया रही बाद पार्टी की तो पक्का हम वो करेंगे लेकिन कुछ दिन बाद बन रो माना ये एक्जाम दोबारा दिया जा सकता है लेकिन रनवीर धनराज नहीं चाहता कि उसकी बहन कुछ भी रिपीट करे यो दुफायर अदिती यो नो ना येस भाई, आई आम अदिती बोली दन गो and have a superb एक्जाम और इसके बदले आज तुम दोनों को पिक करने मैं खुद कॉले जाऊंगा रीली? अदिती चौक गई आप हमें पिक करेंगे? आप कभी हमारे कॉलेज के अंदर गए भी हो और राहूल भाईया तो आपको वहार देखकर बेहोश ही ना हो जाएं आदिती हसते हुए बोली और सेंस ओफ यूमर आदिती रनवीर उसे चिढ़ाते हुए बोला बेटर दन यू पिक ब्रो अदिती ने पलट वार किया लेकिन राहूल निकला कब मॉम? रनवीर ने बाहर देखकर पूछा निकला वो तो कल से आया ही नहीं है कोई प्रोजेक्ट है इसलिए कल से कॉलेज ही है अभिलाशा जी ने कहा चीक है बया आदिती बोलते हुए गाड़ी से उदर गई रनवीर ने दोनों को बाई बोला और उसकी गाड़ी सरपट गती से बाहर निकल गई जुल्दी से रड़ी हो जा मैं ब्रेक्फिस्ट रूम में ही भिजवाती हूँ अभिलाशा जी ने कहा मॉम, डे यू नो? वोट बच्चा? आई लव यू! आदिती ने अपनी मां को हग किया और भाग गई आई लव यू आल मेरे बच्चो अभिलाशा जी मुस्कुराते हुए बोली रणवीर के ओफिस के उसकी बाहर गाड़ी रुकी एंट्रेंस गेट पर ही उसका स्वागत करने हे तु कई लोग खड़े हुए थे वल्कम सर शनौई ने रणवीर के बाहर निकलते ही उसे बुके देते हुए कहा लटिका, चिराग और अन्य लोगों ने भी उसे विल्कम किया रणवीर सीधा सेंट्रल मीटिंग हॉल में पहुँचा जहां पर बोर्ड अफ डिरेक्टर्स और अन्य पदाधिकारी उसका इंतजार कर रहे थे Sorry for getting a bit late रणवीर ने आते ही कहा और अपना कोट उतार कर अपनी सीट पर टांग दिया यहां पर कई लोग हैं जिनके साथ मैं काम कर चुका हूँ कई लोग ऐसे भी हैं जिनके साथ मैं पहली बार काम करने जा रहा हूँ कुछ लोग बहुत अच्छे से मेरे काम करने के तरीकों और मेथद्स को जानते हैं और कुछ लोगों के लिए ये एक नया experience होने वाला है आप मेंसे कई लोगों के मन में शायद मेरे लिए डाउट भी हो पर मैं आपको एक बात क्लियर बता देना चाहता हूँ ये बिजनस मेरे लिए मेरे बच्चे के समान है और मैं आप सभी से वादा करता हूँ कि इसे मैं उसी तरह से संभालूंगा जैसे एक पिता अपने न्यूबॉन बेबी को संभालता है शेनाव ये सुनकर मंद मंद मुस्कुरा रहे थे रन्वीर में आज उन्हें पहली बार शामतनू की जलक दिखाई दे रही थी जेंटल्मन मैं अपने पा की जगा तो नहीं ले सकता और ना ही मैं ऐसा कुछ करने की सोच रखता हूँ मेरा इरादा और मेरा लक्ष सिर्फ एक ही है मैं अपने पेरंस की ब्लेसिंग्स और आप सभी के विश्वास और सपोर्ट के साथ इस बिजनिस को उस उचाई पर लेकर जाऊं कि मेरे पाबी कहें सभी ये सुनकर तालियां बजाने लगे शनौई को अब काफी राहत मिली थी उन्हें रनवीर का सेल्फ कॉन्फिडेंस और जजबा देखकर ये भरोसा हो गया था इस शान्तुनों ने बिजनिस की कमान रनवीर को सौप कर कोई गलती नहीं की थी शेहर के सबसे बड़े मल्टी कोर्स कॉलेज के कैंटीन लॉन में जबर दस्त भीड लगी हुई थी फाइनल येर के दो लड़के आपस में बैठे हुए थे और उनकी इर्द गिर्द उनके दोस्त उनहीं गेरे हुए थे गो फुर इट राहूल कामान नेश दोनों तरफ से हूटिंग जारी थी एक फुर्स्ट येर का लड़का एक्जाम देकर वहाँ आया क्या हो रहा है गाइस इतनी भीड वो देख राहूल और नेस्टर का पंजा कॉमपेटिशन चल रहा है एक लड़की ने कहा और इशारा किया रहूल और नेस्टर एक दूसरे की और आखे गड़ाए पंजे पर बैठे हुए थे मुकाबला फिलहाल किसी भी तरफ जाता नहीं दिखाई दे रहा था तभी एक सुन्दर लड़की रहूल के पास आकर खड़ी हो गई यू किन विन दिस रहूल उसने मुस्कुराते हुए कहा और डी रहूल बोला कॉल मी आर्डी यो ब्यूटिफल ओकी आर्डी मैसेल्फ शेरी वो बोली रहूल का हाथ नेस्टर की तरफ थोड़ा जुकता दिखाई पड़ रहा था सभी की आखे तनी हुई थी अचानक रहूल ने हाथ को अजीब और गरीब जटका दिया और नेस्टर के हाथ को अपनी साइड लाप पटका येस रहूल इस दे विनर रहूल का दोस्त निकुन चिलाया रहूल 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 सभी लोग हूटिंग करने लगे जब तक अधिती भी कैंटीन की तरफ आ गई उसने लोगों को वहाँ चियर करते हुए देखा ये क्या हो रहा है और रहूल भई और नेस्टर यहाँ रहूल खड़ा हुआ अपना हाथ थोड़ा ट्विस्ट करके सही किया और फिर हाथ हिलाते हुए बोला रहूल नेस्टर के पास आया और उसके कंधे पर हाथ रखा डोन्ट बी अपसट निश अभी तो तुझे बहुत बार हराना है रहूल ने मजा किया अंदाज में कहा और हसने लगा इतना सुनते ही रहूल के बाकी दोस भी हसने लगे नेस्टर ने ये देखा और बिना कुछ सोचे समझे वही पर रहूल के चहरे पर घूसा जड़ दिया आस पास का शोर एकदम सन्नाटे में बदल गया रहूल अचानक हुए इस वार से एक पल भौचक्का रह गया लेकिन उसने अगले ही पल खुद को संभाला और अपनी नाक के पास हांस ले जा कर देखा उसकी नाक के पास से फून चमक उठा था इसकी तो निकुन चिलाते हुए आया लेकिन रहूल ने उसे रोक लिया चिल निकी रहूल मुस्कुराते हुए बोला हम यहां पढ़ने आते हैं गुंडा गर्दी करने नहीं लेकिन इसने तुझे मारा है निकुन्च चिलाया हाँ तो हम रिवेंज लेंगे न लेकिन ऐसे नहीं यार रहूल ने कहा मॉम कहती है जब आपको पता हो कि कोई आपकी बेज़ती भी डिजर्व नहीं करता तो वहां अपना टाइम बेस्ट नहीं करना चाहिए रहूल ने नेस्टर की ओर देखा ये कोई वार नहीं है निश लेकिन याद रखना तूने तेरे स्टांडर्ट के अनुसार स्टेप उठाया मैं मेरे स्टांडर्ट के अनुसार स्टेप लूँगा अफकोस मैं वेट करूँगा नेस्टर ने अकड दिखाते हुए कहा ये सब अब तक आदिती दूर से ही देख रही थी उसका दिमाग खराब हो गया था वो पुदपुदाई और मोबाइल निकाला रनवीर अपनी मीटिंग्स और बाकी काम खत्म कर निकल ही रहा था कि लतिका उसे मिल गई लतिका HR डिपार्टमेंट की हेड ही नहीं बलकि रनवीर की एक बहुत अच्छी दोस्त भी थी रनवीर MBA प्रोग्राम के समय उसका सीनियर था और उसी समय उसने लतिका की स्किल्स देख उसे अपने कंपनी में जॉब ओफर कर दिया था कहां जा रहे है हुसर लतिका ने पूछा ओ प्लीज लतिका तुम मुझे सर्मत कहो यार पॉल मी रनवीर मेरी पोस्ट बदल जाने से हमारी दोस्ती ने ही बदलने वाली है हाँ लेकिन यहां तुम मेरे बॉस हो लतिका हसते हुए बोली कमॉन लतिका ये कोई इशू नहीं ओके रनवीर अब तो सही है येस दाट्स ग्रेट लतिका कुछ बोलने ही वाली थी कि उसका मूबाइल बजा लतिका दी मैंने सोचा कहीं भाई मीटिंग में बिजी हो गए इसलिए मैंने आपको कॉल किया अगर भाई फ्री हो जाएं तो उन्हें बोलना कि तुरंथ हमारे कॉल ले जाएं ये लो बात करो लतिका ने मूबाइल रनवीर को दे दिया अदिती रनवीर बोला अदिती ने उसे सब कुछ बता दिया ये सुनते ही रनवीर का गुसा साथवे आसमान पर पहुँच गया था उसने एक शद नहीं कहा मूबाइल लतिका को थमाया ड्राइवर से गाड़ी की चाभी ली और फरराटेदार रफ्तार में गाड़ी निकाल के ले गया ओ माइ गॉड जनवीर बहुत गुस्से में था आई होप एवरीधिंग इस फाइन लतिका चिंतित होकर बोली